इक बारी ओ रबा मेरे यारानों तुमोड़ दे वेख ले तू चाहे आप आके यो नदी किनी लोड़ है ओ एक बारी ओ रबा मेरे यारानों तुमोड़ दोस्तो अगर मैं आपसे कहूँ कि आपकी दोस्ति आपके दोस्तों के साथ कैसी है तो आप क्या कहेंगे मैं नहीं बताऊंगा जान देदेंगे इसके लिए लेकिन क्या वो टाइम के साथ वैसी रहेगी जैसी आज है दस साल के बाद बीस साल के बाद जिसका नाम है उचाई जो बताती है कि आपका रिलेशन आपके दोस्तों के साथ कैसा होने वाला है फ्यूचर में यह स्टोरी आपके बच्चों के साथ और बच्चों का रिलेशन कैसा है पैरेंस के साथ फिल्म आपको बैसिकली इतना इमोशनल करने वाली है कि आपके आँखों से आसु आ जाएंगे बैसिकली मूवी बेस्ट है यूमन की सर्वैवल स्पीट में ना कोई ऐक्षन है ना कोई सूपर ही जिरो फिल्म किसी साउथ की मूवी का रीमेक है या ना ही वो कोई साउथ की मूवी है एक ओरिजिनल कॉंसें बेश्ट है चार दोस्तों पर जिसमें से एक दोस्त जिसे सबसे उचे मांट एवरेस्ट पर चड़ना है लेकि उसकी time से पहले ही death हो जाती है और अपने दोस्त का सपना पूरा करने के लिए बाकी के तीन दोस्त Mount Everest पर कैसे चरते हैं उन्हें क्या क्या problems आती है वो movie में हमें basically बताए गया है और दिल्ली से लेकर वो Everest तक की दूरी को कैसे पार करते हैं यह हमें movie में बताए जाएगा movie का music ठीक ठाक है लेकिन movie के कुछ ऐसे scene है जहाँ पर आप भी emotional हो जागे और कुछ ऐसे scene है जहाँ पर आप भी हसने लगोगे मेही तरफ सापको आज यह movie देखनी चाहिए ऐसे और review देखने के लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूँए